पन्ना जिले के ग्राम मोहली में बीते 14 जुलाई को एक 18 वर्षीय आदिवासी युवती के साथ दुष्कर्म की घटना सामने आई थी, जिसकी शिकायत उसने पवई पुलिस थाने में पहुंचकर की थी। इस पूरे मामले में महिला ने पुलिस को बताया कि ग्राम के ही अठारह वर्षीय युवक ने उसके साथ दुराचार की घटना को अंजाम दिया, जिसके बाद पुलिस ने मामला दर्ज कर वरिष्ठ अधिकारियों के निर्देशन पर 24 घंटे में ही आरोपी को पकड़कर अपनी अभिरक्षा में ले लिया और अग्रिम कार्यवाही की जा रही है।
की रिपोर्ट पर हमने धारा तीन सौ छिहत्तर का अपराध पंजीबद्ध किया था और आरोपी को तत्काल गिरफ्तार करके और अब माननीय न्यायालय में हम आज पेश कर रहे हैं उनको। तत्काल कर दिया, चौबीस घंटे के अंदर आरोपी को न्यायालय में पेश किया।
प्रदेश के परिवहन मंत्री गोविंद सिंह राजपूत दतिया दौरे पर है, जहां उन्होंने पेट्रोलियम पदार्थ की बढ़ती कीमतों को लेकर कहा कि Corona की वजह से पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था प्रभावित हुई है, जिससे भारत भी अछूता नहीं है। अब स्थितियां सुधर रही है, अब हम उससे धीरे धीरे उबर रहे हैं, आगे स्थितियां सुधर रही है। परिवहन मंत्री गोविंद सिंह राजपूत ने ये बातें दतिया दौरे के दौरान कही, जहां उन्होंने मां बगुलामुखी देवी के दर्शन कर शिवालय में पूजा अर्चना की। पेट्रोलियम पदार्थ की बढ़ती कीमतों को लेकर कहा कि Corona की वजह से अर्थव्यवस्था प्रभावित हुई है, जिसमें भारत भी अछूता नहीं रहा है।
ये Corona महाबीमारी के इससे पूरे देश में ही नहीं पूरे विश्व में अर्थव्यवस्था चौपट हो गई है और इस इतनी बड़ी महाबीमारी कल्पना किसी भी व्यक्ति ने नहीं की थी। अब स्थितियाँ सुधर रही हैं तो बहुत कुछ कंट्रोल हुआ है और बहुत कुछ कंट्रोल होगा।
बड़वानी के ठीकरी में लोग लगातार ऑनलाइन ठगी के शिकार होते नजर आ रहे हैं। हर दिन ऑनलाइन ठगी को लेकर नए नए मामले सामने आते हैं। डिजिटल पेमेंट के जरिए पैसे ट्रांसफर किए जा रहे हैं, जिसके कारण लोगों की जमा पूंजी से हाथ धोना पड़ रहा है। ठीकरी थाना अंतर्गत ग्राम पटेलपुरा बरूफाटक के युवक के खाते से पच्चीस हजार रुपए की राशि फोन पे के माध्यम से किसी गोल्ड पे एक के नाम से ट्रांसफर हुई है, जो कि देर रात करीब तीन बजे के लगभग ट्रांसफर की गई। युवक ने बताया उस समय वो घर पर सोया हुआ था। सुबह जब देखा तो यह जानकारी मिली कि खाते से पैसे निकल गए हैं, जिसकी जानकारी भाई को दी गई। पीड़ित के भाई के अनुसार डिजिटल पेमेंट के जरिए अलग अलग समय पर दो बार रुपए निकाले गए, जबकि उसके पास ना कोई फोन आया और ना ही कोई ओटीपी। वहीं यह अपने आप में एक अजीब मामला है, क्योंकि अब तो साइबर क्राइम करने वाले बिना किसी कवायद के ही आम आदमी के अकाउंट को निशाना बना रहे हैं।
बारह बारह तारीख रात को तीन बजकर ग्यारह मिनट को मेरे अकाउंट से पैसे दो बार ट्रांजैक्शन हुए, एक बार पंद्रह हज़ार, एक बार दस हज़ार। और सुबह चेक किया तो बैलेंस मेरे पास ख़त्म हो गया था। तो बैलेंस डालने के लिए मैंने बैलेंस डाला तो उसमें अमाउंट नहीं था। फ़ोनपे के माध्यम से, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में। बैंक में कोई जानकारी नहीं दी। हाँ, ठीकरी थाना पे आवेदन दिया है।
नागदा के ग्राम गिंदवानिया में कुछ समय से चोरी का सिलसिला लगातार बढ़ता जा रहा है, जिसकी शिकायत ग्रामीणों द्वारा बिरला ग्राम थाने में की गई थी। बिरला ग्राम पुलिस ने कार्रवाई करते हुए कुछ लोगों को हिरासत में लिया था।
मामले में दोषियों को जमानत पर रिहा भी कर दिया गया। रिहा होने के बाद एक आरोपी लाला और उसके साथियों द्वारा नागदा जाते समय एक ग्रामीण को घेरकर लाठियों से मारपीट की गई, जिसके बाद गांव के ही संजय राठौर द्वारा थाने में शिकायत की गई, लेकिन पुलिस द्वारा मामले पर कोई कार्रवाई नहीं की गई। जहां सुबह से ही नागदा थाना मंडी में संजय राठौर द्वारा दोषियों के खिलाफ कार्रवाई के लिए थाने का घेराव किया गया। साथ ही दोषियों के खिलाफ प्रकरण दर्ज कर कार्रवाई का निवेदन भी किया गया, जिस पर पुलिस ने जांच कर शीघ्र कार्रवाई करने का आश्वासन दिया।
साथ में मारकूट भी करी थी। अब जिसके बावजूद उनने क्या है कि एक, एक हमारे भंवर करके है जो नागदा में आए थे, उन्होंने सात आठ जनों ने मिलकर उसके ऊपर लड़ चलाया, हमला करा उनके ऊपर। अब हमारी पुलिस से यही मांग थी कि कल हमने भूरिया जी को फोन भी लगाया था कि आप मुकदमा कायम करो, और उनने मुकदमा कायम नहीं करा और आवेदन देकर निकल गए। आज हम इसलिए ये आए हैं कि आज ये मुकदमा कायम हो, उनके ऊपर एफ I R हो, उनकी गिरफ्तारी हो। और एक लाला करके था मारने वाला, वो सात जने और उनके साथ में।
मंडला में शुक्रवार सुबह आठ बजे के लगभग मंडला जबलपुर मार्ग एन एच थर्टी पर ग्रामीणों ने बिजली समस्या को दूर कराने के लिए चक्का जाम कर दिया, जिसकी अगुवाई महिलाओं के द्वारा की गई। प्रशासनिक अधिकारियों को जाम की जानकारी लगते ही वो मौके पर पहुंचे और उनकी समस्या का निराकरण किया। करीब एक से डेढ़ घंटे में ही जाम खोल दिया गया और वाहनों की आवाजाही शुरू हो गई। ग्रामीणों के मुताबिक तीनदिनी गांव में करीब एक माह से बिजली की आवाजाही अधिक हो रही थी। बारिश का मौसम है, रात में कीड़े मकोड़ों का डर रहता है। वहीं दिन के समय बारिश न होने के बेहद गर्मी और उमस का सामना करना पड़ रहा है। ग्रामीण महिलाएं परेशान होकर गांव के सामने से निकल रहे एन एच थर्टी पर आकर बैठ गई और उन्होंने बिजली समस्या का जब तक निराकरण नहीं हो जाए तब तक नहीं उठने की बात कही। हालांकि अधिकारियों के आश्वासन के बाद उन्होंने चक्का जाम को समाप्त कर दिया। श्योपुर में महात्मा गांधी सेवा आश्रम द्वारा पोषण वाणी अभियान के तहत घर घर पोषण वाणी लगाई जाएगी। महात्मा गांधी सेवा आश्रम द्वारा संचालित खाद्य सुरक्षा एवं पोषण विविधता कार्यक्रम के अंतर्गत समुदाय को पोषण वाणी लगाने के लिए प्रेरित करने के उद्देश्य से पोषण वाणी लगाओ महाअभियान 15 जुलाई से 30 जुलाई तक चलाया जाएगा। इस अभियान का शुभारंभ श्योपुर ब्लॉक की ग्राम पंचायत नगदी के से किया गया। कार्यक्रम समन्वयक अमित कुमार ने कार्यक्रम का उद्देश्य बताते हुए बताया कि महात्मा गांधी सेवा आश्रम द्वारा जिले के 2000 परिवारों के यहाँ पोषण वाणी लगाई जाएगी। हमने पिछले वर्ष तैयार किए 1500 पोषण वाणी को हम वर्ष भर पोषण वाणी में परिवर्तित करेंगे और इस वर्ष हम नए 500 परिवारों को पोषण वाणी लगाने के लिए बीज पौधे उपलब्ध कराएंगे और वाणी लगाने के लिए तकनीकी सहयोग भी प्रदान करेंगे।